लगातार वार पे प्रतिवार प्रेस वार्ताओं के माध्यम से चल रहे हैं। दो बार हरलाल सहारण विधायक ने प्रेस वार्ता कर ली है। आज प्रेस वार्ता की है नगर परिषद सभापति पायल सैनी ने। करते हैं उनसे चर्चा। जी मैडम, किस तरह की आज प्रेस वार्ता रखी गई है?
आज चुरू नगर परिषद में प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी गई है, जिसके अंदर हमारे सम्मानित विधायक महोदय के द्वारा बार बार प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कुछ गंभीर आरोप जो है मुझ सभापति पर लगाए गए थे, जिनका उत्तर उन्हें दिया गया है। और साथ ही के अंदर चुरू नगर परिषद की जो हो वर्तमान वित्तीय स्थिति है उसके बारे में भी मीडिया के लोगों को बताया गया है। और साथ ही के अंदर राज्य सरकार से गुहार भी की गई है कि चुरू नगर परिषद को सुचारू रूप से चलाने के लिए हमें जो है कुछ बजट एलोकेट किया जाए।
मैम, अंदर ही अंदर साधारण सभा बैठक की भी सुगबुगाहट चल रही है, क्या कब तक साधारण सभा की बैठक रखी जाएगी?
देखिए, पहले भी कुछ पार्षदगणों के द्वारा लिखित में एक आवेदन दिया गया था, जिसके ऊपर जो है साधारण सभा की बैठक तय हुई थी और अभी दोबारा एक आवेदन जो है वो आया है। उन मुद्दों पर विचार किया जाएगा और अगर आवश्यक हुआ तो ही बोर्ड मीटिंग जो है वो निकाली जाएगी।
किस तरह के मुद्दे हैं उसमें?
देखिए, चुरू शहर के विकास को लेकर ये मुद्दे हैं, जैसे कि पार्कों का सौंदर्यकरण हुआ, कहीं पर हेरिटेज लाइटें लगाने का, कहीं पर जो है जो हमारा जोहरी सागर है, जो हमारा गासर गिनानी है, उनका सौंदर्यकरण, आम जनहित के मुद्दे हैं।
मैम, जो हरलाल जी सहारण है उनका ये भी कहना है कि जो तेरह तारीख से आपके पास कोई फाइल पड़ी है जो अट्ठावन लाख या साठ लाख की है, जो पेच वर्क और उसके लिए, तो उस पर आप साइन नहीं कर रहे हैं, उनका सीधा आरोप है आप पर।
देखिए, अगर हमारे सम्मानित विधायक साहब हैं हरलाल जी, अगर उन्हें इतनी ही चिंता है चुरू शहर के विकास की, तो वो इस एक बात को लेकर जो कह रहे हैं कि सभापति साइन नहीं कर रही, तो वो ये बात तो मुझे फ़ोन पर भी बता सकते थे कि भाई मैडम आप साइन नहीं कर रहे हैं, साइन कर दीजिए। लेकिन चूंकि ऐसा नहीं है, उन्हें इसमें राजनीति करनी है और चुनाव भी चूंकि आ रहे हैं और अब एजेंडा है इन लोगों का, तो जिसमें ये मुझे टारगेट भी कर रहे हैं, उसका आज मैंने तथ्य सहित जो है वो सभी मीडिया के साथियों को स्क्रीनशॉट्स दिए हैं और कॉपी दी है कि उनके द्वारा जो जो आरोप लगाए गए हैं वो सबके सब बेबुनियाद आरोप हैं। और हरलाल जी जो हमारे विधायक साहब हैं, उनके द्वारा ये भी कहा गया था कि चुरू शहर में मैं रोशनी व्यवस्था नहीं चाहती हूँ दीपावली के पर्व पर, जिसकी फ़ाइल मेरे पास में तेरह अक्टूबर से पेंडिंग है। और पंद्रह अक्टूबर को उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करी थी और उन्होंने उस दिन कहा था, जबकि वो फाइल जो है वो मैं बारह अक्टूबर को कर चुकी थी और उससे पहले भी फाइल मेरे पास में पेंडिंग कभी नहीं रही है। मैंने मेरे जो सवाल है उनके जवाब मांगे हैं, मैंने बजट की रिपोर्ट मांगी थी तथ्यात्मक। अगर वो ये चाहते हैं कि मेरे पास में फाइल आए और बिना बजट के मैं फाइलों पे साइन कर दूं, तो ये तो मैं ना आज करूँगी ना कल करूँगी।
सभापति किस तरह का विकास चाहती है शहर में?
देखिए, चुरू शहर में जो विकास कार्य मेरे कार्यकाल के दौरान हुआ है, नगर परिषद की जो मंडल है, हमारे कांग्रेस का जो बोर्ड बना था और है बोर्ड, और उन विकास कार्यों से मैं पूर्णतः संतुष्ट भी हूँ। और वो जो विकास कार्य जिस तीव्र गति से चल रहे थे, वो पिछले जब से विधानसभा चुनाव हुआ है, जब से भाजपा की सरकार शासन में आई है, तब से उन पर जो है वो एक बिंदु लग गया है। मैं चाहती हूँ कि जब तक मेरा कार्यकाल है तब तक जो है विकास करे उसी गति से अगर चलते रहते तो शायद आज चुरू शहर के अंदर जो हमारी दो सड़कें बच गई है, जो कलेक्ट्रेट से लेकर अपनी योजना पंखा सर्किल तक की, और एक जो लाल घंटाघर से राम मंदिर है जहाँ पर डिवाइडर बनाकर हेरिटेज पोल लगाने का हमारा जो कार्य योजना थी वो चूँकि बजट के अभाव में विफल हो गई और हमने जहाँ पर लगाए हैं जो अपना कलेक्ट्रेट सर्किल से लेकर और लोहिया कॉलेज तक जो हेरिटेज पोल लगे हुए हैं, जो हमारे चुरू शहर की सुंदरता में चार चाँद लगा रहे हैं, हमारे चुरू नगर परिषद के आगे, टीबी हॉस्पिटल के आगे जो लगे हैं, उसी की तर्ज पर हमें वहाँ पर भी लगाने थे। लेकिन चूँकि अब अगर बात करें बजट की, तो इस नई राज्य सरकार के द्वारा जो बजट एलोकेशन है वो ज़ीरो है।
मैम, हरलाल जी सहारण ने ये भी आरोप लगाया है आप पे कि आपने जो मास्टर प्लान का जो एजेंडा भेजा था उसमें आपने 200 फीट का एजेंडा भेजा है और वो 150 फीट करवाने में लगे हुए हैं, उसको लेकर क्या कहेंगे?
अब मैं क्या ही बताऊं, हमारे सम्मानित विधायक साहब चुन कर आए हैं। अब मैं तो विधायक साहब को यही कहूँगी कि आपके आसपास जो लोग बैठे हैं उन्हें बदलिए या उनकी बातें को ध्यान मत दीजिए। कौन आपके कानों में ऐसी बातें डालता है? क्योंकि तथ्य है मेरे पास में, मैंने सबको एक एक कॉपी जो है वो प्रोवाइड करवाई है, आपको भी मैं एक कॉपी देती हूँ, जिस कॉपी के अंदर 2022 के अंदर उस बोर्ड बैठक की जो प्रोसीडिंग है वो मैंने सभी मीडिया कर्मी को उपलब्ध करवाई है, जिसमें स्पष्ट शब्दों में ये लिखा हुआ है कि 150 फीट का प्रस्ताव बनाकर हमने राज्य सरकार को स्वीकृति के लिए भेजा है। जोनल प्लान के अंदर ये 200 फीट था, लेकिन चुरू नगर परिषद के कांग्रेस के बोर्ड ने इसे 150 फीट पास करवाने के लिए राज्य सरकार को भेजा था। और ये cut to cut very clear उसके अंदर जो है लिखा हुआ है शब्दों में, अगर आप चाहें तो विधायक साहब को भी दिखा सकते हैं। मुझे नहीं पता वो किसके बातों में आके ऐसे स्टेटमेंट दे देते हैं। मैं तो फिर से यही राय दूंगी कि विधायक साहब, आपकी भी छवि खराब करने की ये जो है वो साजिश रची जा रही है।
उन्होंने तो ये भी कहा है कि पढ़ने लिखने से तो कुछ नहीं होता, गुणना पड़ता है।
अब देखिए, इतना बड़ा स्टेटमेंट है, हमारे बच्चे सुनेंगे तो क्या सोचेंगे वो। नहीं देने चाहिए ऐसे स्टेटमेंट इस पद के ऊपर बैठकर। और साथ ही के अंदर उन्होंने इस स्टेटमेंट के साथ में उन्होंने जिस महान शख्सियत का नाम लिया है, आदरणीय भैरव सिंह जी शेखावत, वो एक ऐसी महान शख्सियत थी जिनका नाम कम से कम अनपढ़ों के संदर्भ में ना लिया जाकर एक कुशल प्रशासक के रूप में लिया जाना चाहिए था।
और उन्होंने जिस प्रकार से उनके नाम को यूज़ किया है और जिस प्रकार से उन्होंने पढ़े लिखे लोगों के ऊपर जो बयान दिया है वो बहुत ही निंदनीय है और इस प्रकार की बयानबाजी नहीं करनी चाहिए। पढ़े लिखे लोग ही दुनिया का भ्रमण करते हैं और जो हाईली एजुकेटेड जो लोग हैं वही इस देश को चलाते हैं। और चाहे हम पॉलिटिशियंस हो और चाहे कितने भी बड़ा नेता हो, लेकिन एक प्रशासक जो पढ़ा लिखा प्रशासक होता है उसी के माध्यम से ही ये सरकारें चलती हैं। तो पढ़े लिखे लोगों के ऊपर ऐसे बयान जो है वो हमें नहीं देने चाहिए।
आपने प्रेस वार्ता के दौरान ये भी कहा है कि मुकदमा दर्ज करवाऊंगी मैं अगर ज़्यादा बात करेंगे तो।
देखिए, अगर इसी तरीके के व्यक्तिगत आरोप अगर विधायक साहब लगाते रहेंगे, अगर ऐसे ही आरोप वो लगाते रहेंगे तो ज़रूर जो है लीगली इसके ऊपर जाना पड़ेगा, क्योंकि एक महिला जनप्रतिनिधि होने के नाते आप इस तरीके के आरोप जो है वो नहीं लगा सकते। ये एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट है कि हरियाणा के ठेकेदारों से सभापति की साठगांठ, इसका मैं सिरे से खंडन करती हूँ और मैं विधायक साहब को नसीहत भी देती हूँ कि आप ऐसे बयानबाजी ना करें और इन बयानबाजियों से आप बचें।
अंतिम सवाल, सभापति एक महीने बाद में रिटायर हो रही है और चुनाव आने वाले हैं नगर निकाय, फिर से चुनाव लड़ेंगे?
देखिए, रिटायर नहीं हो रही मैं। मेरे जीवन का जो कहते हैं हमारी एक किताब होती है उसका एक अध्याय जो है वो जो समाप्त हो रहा है और निश्चित रूप से नया अध्याय जो है वो लिखा जाएगा और निश्चित रूप से चुरू शहर की, चुरू की जनता की सेवा करने के अंदर आपकी पायल सैनी फिर से आप लोगों के बीच आएगी।
तो ये थी हमारे साथ नगर परिषद सभापति पायल सैनी, जिनका कहना है कि विकास के जो पड़ाव है वो आगे भी जारी रहेगा और आगे भी चुनाव लड़ने की भी बात कही है। कैमरा पर्सन पुनीत सोनी के साथ कौशल शर्मा, सच बेधड़क के लिए चूरू से।